जांजगीर चंपा में साल 2021 में पंच की हत्या के मामले में गिरफ्तार दो आरोपियों को प्रथम अपर सत्र न्यायाधीश ने फांसी की सजा सुनाई है। जमीन विवाद को लेकर शिवरी नारायण थाना क्षेत्र के तुस्मा गाँव में इन दो आरोपियों ने गाँव के पंच की हत्या कर दी थी और हत्या के बाद दोनों आरोपी पानी की टंकी में चढ़ गए थे, जिसके बाद अब जाकर 10 महीने बाद अदालत ने दोनों को फांसी देने का ऐलान किया है। कसरावद में भारतीय मजदूर संघ ने पीडीपीएल श्रमिकों का मुख्यमंत्री के नाम एसडीएम को ज्ञापन सौंपा है, जिसमें भारतीय मजदूर संघ ने पीडीपीएल मालिक के खिलाफ आकाशत रैली निकाली और पाँच माह का वेतन, ईपीएफ गैजेट और मालिक को तुरंत गिरफ्तार कर भगोड़ा घोषित करने की मांग की है। पत्र में कहा गया कि मजदूरों को आर्थिक समस्याओं से गुजरना पड़ रहा है, महिलाओं को घर चलाना मुश्किल हो गया है। वहीं ज्ञापन के माध्यम से बताया गया कि यदि समस्या का निराकरण जल्द नहीं किया गया तो बड़ा आंदोलन होगा।
आज ये ज्ञापन PDPL Paraduct India limited company जो है, जो विगत पाँच महीनों से मजदूरों को धोखाधड़ी, धोखा दे के भग गई है और बिना सूचना दिए भाग गई है, उसको तुरंत मालिक को भगोड़ा घोषित किया जाए, तुरंत मजदूरों का पैसा दिया जाए और चार साल का पीएफ स्टाफ सहित मजदूरों को मालिक ने भरोसा तोड़ा है। बड़े बड़े मुख्यमंत्री सबमिट करते हैं और बड़े बड़े मजदूरों से वाद करते हैं। आज नीमराना औद्योगिक क्षेत्र उद्योगपतियों का शोषण करने वाला गढ़ बन गया है। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन करता हूँ कि मजदूरों को जल्द से जल्द पैसा दिया जाए, अन्यथा भारतीय मजदूर संघ बड़ा आंदोलन करेगा।